नमस्कार सभी को, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel ONLINE CHEMISTRY में। हमने CRASH COURSE CHEMISTRY का स्टार्ट कर रखा है, उसके अंतर्गत THERMODYNAMICS यूनिट स्टार्ट कर रखी है। स्पेसिफिकली अब जो मैं सिलेबस करवा रही हूँ या जो भी वीडियोस अपलोड कर रही हूँ, RPSC FIRST GRADE को बिल्कुल ध्यान में रखते हुए, उसका सिलेबस बिल्कुल मद्देनज़र रखते हुए सारी वीडियोज़ अपलोड कर रही हूँ। तो जो भी कैंडिडेट RPSC FIRST GRADE की तैयारी कर रहे हैं उन्हें आ, मतलब पीजी का सिलेबस करना है या कोई ग्रेजुएशन का सिलेबस करना है या ट्वेल्थ का सिलेबस करना है, तो मैं ऑलमोस्ट कंप्लीट सिलेबस करा चुकी हूँ। और मैंने अपनी वीडियोस, अपने चैनल की जो PLAYLIST है उसमें हर यूनिट की PLAYLIST बना रखी है। तो अगर किसी को कोई पर्टिकुलर टॉपिक करना है वो अपनी तैयारी कर सकता है, वहाँ PLAYLIST में जाकर वो टॉपिक की वीडियोज़ देखकर अपनी तैयारी कर सकता है। अभी मैं REVISE करवा रही हूँ, इस रिवीजन के अंतर्गत कुछ टॉपिक मैंने जो नहीं करा रहे कराए हैं वो मैं साथ के साथ अब पूरे कवर अप कराती चल रही हूँ जो टॉपिक नहीं करवाए हैं। जैसे आज मैं THERMODYNAMICS का CRASH COURSE करवा रही हूँ, तो THERMODYNAMICS के दो topic like ENTROPY and Gibbs Helmholtz function, ये मैंने पहले कवर अप नहीं किए थे, ये मैंने नहीं करवाए थे, तो आज की वीडियो में मैं उन्हें कवर अप कर दूँगी। तो आज हम करने जा रहे हैं, पहले हम करेंगे ENTROPY, उसके बाद हम करेंगे गिब्स हेलमहोल्ट्ज़ गिब्स हेल्महोल्ट्ज़ फंक्शन। ठीक है, ENTROPY इसलिए मैं थोड़ा डिटेल में कराऊंगी क्योंकि मैंने पहले डिटेल से ENTROPY नहीं करवाया है टॉपिक। तो चलिए अब हम पढ़ते हैं ENTROPY। THERMODYNAMICS में RPSC FIRST GRADE के एग्जाम को देखें तो THERMODYNAMICS में RPSC FIRST GRADE एग्जाम में 10 से 13 क्वेश्चन आते हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि ट्वेल्थ के सिलेबस में भी है, ग्रेजुएशन के सिलेबस में भी है एंड पोस्ट ग्रेजुएशन के सिलेबस में भी है। जो ट्वेल्थ के सिलेबस में THERMODYNAMICS है वो उसमें आपको आता है लॉ ऑफ THERMODYNAMICS, मतलब जीरो और फर्स्ट लॉ THERMODYNAMICS आता है, concept of work and heat आता है, Gibbs energy, enthalpy and entropy आता है। ग्रेजुएशन के सिलेबस में आपको आता है enthalpy and its change at constant pressure and temperature, and then entropy as a function of temperature and volume, Hess law and then Gibbs Helmholtz function. आज हम करने जा रहे हैं, बाकी सब कुछ करा चुकी हूँ, ENTROPY and Gibbs Helmholtz function नहीं करवाया था, तो आज हम पहले करेंगे ENTROPY एंड आफ्टर दैट मैं वीडियो डालूंगी गिब्स हेल्महोल्ट्ज़ फंक्शन के। चलिए अब हम फटाफट से स्टार्ट करते हैं ENTROPY की के बारे में। ENTROPY एक अनदर थर्मोडायनेमिक प्रॉपर्टी है या कहेंगे थर्मोडायनेमिक फंक्शन है, वो जो क्या मेजर करता है, कितनी रैंडमनेस है या कितनी डिसऑर्डर है किसी सिस्टम में। तो किसी सिस्टम में कितनी ज़्यादा रैंडमनेस है, मतलब अनियमितता है या डिसऑर्डर है, उसे ENTROPY मेजर करता है। Greater the random randomness higher is the entropy. जितनी रैंडमनेस ज़्यादा होगी ENTROPY मतलब उतनी ही हायर होगी, क्योंकि ENTROPY है क्या, डिसऑर्डर और रैंडमनेस। जैसे कोई भी सब्सटेंस है अगर वो सॉलिड फॉर्म में है, मतलब उसके जो मॉलिक्यूल्स है वो परफेक्टली ऐसे जमे हुए हैं, तो मतलब रैंडम मॉलिक्यूल्स में रैंडमनेस नहीं है, अनियमितता नहीं है, तो ENTROPY क्या होती है, लोवेस्ट होती है। अगर गैसियस फॉर्म में आ जाते हैं तो मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, फ्रीली मूव कर लेते हैं, मतलब उनमें डिसऑर्डर बहुत ज़्यादा आ जाती है, तो हाईएस्ट ENTROPY होती है। जबकि लिक्विड फॉर्म में होते हैं तो इंटरमीडिएट ENTROPY होती है। जैसे सिंपल सा एग्जाम्पल है, आप बर्फ़ आइस लेते हैं, आप बर्फ़ है, बर्फ़ में आपको पता है पानी के अणु बिल्कुल जमे हुए हैं, <clears throat> कोई मतलब फ्लूइडिटी नहीं है, कोई रैंडमनेस नहीं है, ठीक है, तो उसमें लोवेस्ट ENTROPY है। लेकिन जैसे ही बर्फ़ से आपको पिघला दिया और उसको लिक्विड में कन्वर्ट कर दिया तो पानी क्या है, मॉलिक्यूल्स जैसे बह सकते हैं ना, फ्लूइडिटी आ जाती है, मतलब पानी के मॉलिक्यूल्स इधर उधर जा सकते हैं, तो उसमें रैंडमनेस आ गई। लेकिन पानी को भी अगर आपने और हीट कर दिया और गैस में कन्वर्ट कर दिया तो गैस तो और ही जो वाटर वेपर होती है वो तो और भी ज़्यादा पूरे यूनिवर्स में फैल जाती है। जैसे लिक्विड है वो ज़मीन पे एक सीमा तक मतलब बह सकता है, मतलब उसके मॉलिक्यूल्स एक सीमा तक रैंडमनेस दिखा सकते हैं, इसलिए उसकी इंटरमीडिएट ऐसा है। जबकि वेपर की जो है पूरे यूनिवर्स में मतलब मॉलिक्यूल्स रैंडमनेस दिखा देती है, पूरे मॉलिक्यूल्स ब्रह्मांड में मॉलिक्यूल्स घूम सकते हैं, तो इसलिए उसकी ENTROPY क्या होती है, हाईएस्ट ENTROPY होती है। कितनी रैंडमनेस है, कितनी डिसऑर्डर है, that is entropy. I hope आपको ENTROPY का मतलब समझ में आ गया। ENTROPY जो होती है वो एक स्टेट फंक्शन है। स्टेट फंक्शन हम कैसे बताते हैं कि ENTROPY जो है वो इनिशियल और फाइनल स्टेट पे डिपेंड करती है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपका एन एच थ्री है वो विघटित होकर आपको क्या दे रहा है, N two plus three H two दे रहा है। तो यहाँ एन एच थ्री के आपकी अब ENTROPY हम इस तरीके से देखते हैं कि एन एच थ्री जब आ, मतलब डिकम्पोज हो रहा है और नाइट्रोजन और हाइड्रोजन दे रहा है तो क्या रैंडमनेस बढ़ रही है या घट रही है। तो यहाँ पे तीन और एक चार मोल है गैस के और यहाँ पे दो मोल है गैस के, तो जितने ज़्यादा गैसियस मोल मतलब रैंडमनेस उतनी ही ज़्यादा, तो यहाँ पे गैस के मोल बढ़ रहे हैं, मतलब कि ENTROPY बढ़ रही है। तो ENTROPY सिर्फ डिपेंड करती है कि अल्टीमेटली आपके प्रोडक्ट में कितने मोल हैं और रिएक्टेंट के कितने मोल हैं। तो ये इनिशियल और फाइनल स्टेट पे डिपेंड करती है, ना कि किस पाथ के थ्रू ये अमोनिया में टूटे, अमोनिया टूटी नाइट्रोजन में और हाइड्रोजन में, इस चीज़ पे नहीं डिपेंड करती है। तो ये एक स्टेट फंक्शन होता है, ये इनिशियल और फाइनल स्टेट पे डिपेंड करता है, मतलब प्रोडक्ट और रिएक्टेंट के ENTROPY पे डिपेंड करता है, ठीक है। अब हम पढ़ लेते हैं एक्सप्रेशन जो है ENTROPY का, that is Q Y T होता है, वो कैसे निकलता है। तो expression for entropy change may be arrived it as follows कि जब हम कोई भी सिस्टम है उसमें मान लो सॉलिड है, ठीक है, मॉलिक्यूल लिस्ट रैंडमनेस है, मॉलिक्यूल्स जमे हुए हैं अच्छे से, लेकिन जब हम इसे हीट करते हैं तो लिक्विड हुए। जैसे बर्फ़ है, बर्फ़ को अगर आप हीट करोगे तो पानी में चेंज हो जाएगा, पानी को फर्दर हीट करोगे वो गैस में चेंज हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि जैसे जैसे आप हीट बढ़ाते रहते हैं तो ENTROPY जो है वो बढ़ रही है, मतलब इंक्रीजिंग रैंडमनेस जो है वो बढ़ रही है जैसे जैसे आपने हीट दी, ठीक है। तो आपने देखा डिसऑर्डर बढ़ रही है, तो हीट के तो क्या होगी, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी, ठीक है। When a system जब भी हीट अब्जॉर्ब किया, molecule start moving faster, fast move करना स्टार्ट कर देते हैं क्योंकि काइनेटिक एनर्जी ही इंक्रीज हो जाती है, हेंस द डिसऑर्डर इंक्रीज हो जाता है। तो more of the heat absorb greater is disorder. ऐसे ही अगर same amount of heat absorb की जाती है, अगर लोअर टेम्परेचर पे same amount of heat absorb की जाती है तो डिसऑर्डर ज़्यादा होती है बजाय के हायर टेम्परेचर पे उतनी हीट। मतलब 10 किलो जूल एनर्जी अब्जॉर्ब की जा रही है। अगर वो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे अब्जॉर्ब की जा रही है तो हायर डिसऑर्डर होता है, बजाय कि वो टेन डिग्री सेंटीग्रेड पे अब्जॉर्ब किया जाए। तो वहाँ से ये पता चला कि जो रैंडमनेस होती है वो क्यू के तो प्रोपोर्शनल होती है हीट के, बट उस टेम्परेचर जिस पे की वो हीट अब्जॉर्ब की है उसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है। तो डेल्टा एस जो होती है वो क्या आ जाती है आपके क्यू रिवर्सिबल बाई टी, मतलब कि ENTROPY चेंज जो है वो ड्यूरिंग ए प्रोसेस, कोई प्रोसेस हुआ है उसके दौरान जो ENTROPY चेंज है उसको हम इस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं कि amount of heat absorbed isothermally and reversibly divided by absolute temperature at which heat is absorbed. ये वो टेम्परेचर है जिस पे हीट एब्जॉर्ब की हुई है, ना कि साधारणतः आपको दिया गया भी इतना तापमान है। तो वो टेम्परेचर जिस पे हीट एब्जॉर्ब की गई है Q reversible by T that is equal to delta S entropy change. अब इसकी यूनिट क्या होती है, क्यू की आपको पता है क्या होती है, कैलोरी या जूल, और टेम्परेचर क्या होता है केल्विन यूनिवर्स में। ये एक एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है, मतलब अमाउंट ऑफ सब्सटेंस पे डिपेंड करती है, इसलिए हम इसे लिखते हैं। इसकी यूनिट होती है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आती है ENTROPY की unit calorie kelvin inverse mole inverse, that is in C G S system. And अगर हम एसआई यूनिट देखें तो joule kelvin inverse mole inverse, और ये क्या होती है extensive property, very very important. ये एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी होती है, ये अमाउंट ऑफ सब्सटेंस पे डिपेंड करती है। चलिए, और ये एक स्टेट फंक्शन है। ये तीन चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है, स्टेट फंक्शन है एंड यूनिट क्या होती है, फॉर्मूला क्या होता है। अब आपको क्या क्वेश्चंस आते हैं, आपको क्वेश्चन आते हैं कि ENTROPY निकालिए, ठीक है। तो आपको क्या देखा होता है, जैसे मान लो कि सॉलिड से लिक्विड में चेंज हो रहा है, सॉलिड से जब लिक्विड में चेंज हो रहा है कोई सिस्टम तो उसे हम कहते हैं फ्यूज़न हो रहा है। तो जो हीट एब्जॉर्ब की जाती है सॉलिड से लिक्विड में चेंज होने के लिए उसे कहते थे एंथैल्पी ऑफ फ्यूजन। और किस पॉइंट पे वो होता है मेल्टिंग पॉइंट की इस पे पिघल रहा है, उस टेम्परेचर को बोलते हैं हम मेल्टिंग टेम्परेचर। तो delta S fusion, entropy of fusion क्या होती है, when one mole of solid is changes into liquid the change in entropy is known as enthalpy of fusion. तो डेल्टा ये हो गया, डेल्टा क्यू की जगह हमने लिख दिया delta H fusion over T की जगह लिख दिया मेल्टिंग टेम्परेचर। ऐसे ही ENTROPY ऑफ वेपोराइजेशन क्या हो जाएगी, मतलब जब लिक्विड गैस में चेंज होता है तो ENTROPY में क्या चेंज हो जाता है, same S product minus S reactant. Delta H vaporization मतलब अब क्यू होता है ना आपका क्यू रिवर्सिबल बाई टी, तो जो हीट एब्जॉर्ब की जाती है उसे हम लिख देते हैं enthalpy of vaporization over boiling temperature. और मतलब किस टेम्परेचर पे ये गैस पे बदलते हैं, बॉइलिंग टेम्परेचर पे। ऐसे ही ENTROPY ऑफ सब्लिमेशन क्या हो जाता है, सब्लिमेशन मतलब सॉलिड कन्वर्टेड इनटू गैस, तो फिर डेल्टा एस सब्लिमेशन क्या हो जाएगा, enthalpy of sublimation over temperature at particular temperature, ये हो जाती है ENTROPY ऑफ सब्लिमेशन। आपको क्वेश्चन क्या आते हैं, आपको क्या देते हैं, हीट दे रखा होता है एंड और टेम्परेचर दे रखा होता है, आपसे ENTROPY पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो अब आपको देखना होता है कि क्या होता है, कई बार आपको क्वेश्चन में किलो जूल में दे रखी होती है हीट, और आपको ENTROPY निकालनी होती है जूल केल्विन इनवर्स मोल, मतलब जो ऑप्शन होते हैं उनमें ENTROPY होती है joule kelvin inverse mole inverse. तो ये सब चीज़ें यूनिट्स को ध्यान में रखते हुए बस आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है। बाकी मैं क्वेश्चन प्रैक्टिस मेरे प्रैक्टिस सेट में जब डालूंगी तो आप साथ के साथ कर लीजिएगा। तो एक ये क्वेश्चन आता है। एक क्वेश्चन आपको आता है कि निम्न में से किसकी ENTROPY बढ़ रही है, किसकी ENTROPY घट रही है। तो जब भी आप देखेंगे कि सॉलिड से लिक्विड बन रहा है, लिक्विड से गैस बन रहा है, तो ENTROPY बढ़ रही है। जब भी आप देखें रिएक्टेंट से प्रोडक्ट जा रहे हैं तो गैसियस मोल इंक्रीज हो रहे हैं, तो मतलब ENTROPY जो है वो बढ़ रही है। तो ये दो तीन चीज़ें आती है। जहाँ पे भी रैंडमनेस ज़्यादा है मतलब ENTROPY बढ़ रही है। तो इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं कि कहाँ पे ENTROPY इंक्रीज़ हो रही है, कहाँ पे ENTROPY डिक्रीज़ हो रही है। तो वो आपको चीज़ बता रही है। जैसे आपसे पूछ लिया जाता है कि vaporisation of a mole of water into steam at its boiling point, तो ENTROPY डिक्रीज हो रही है इंक्रीज, तो वेपोराइजेशन हो रहा है मतलब वाटर जो है स्टीम में बदल रहा है, तो ENTROPY क्या होएगी, इंक्रीज होएगी। ठीक है, सॉलिडिफिकेशन हो, लिक्विड से सॉलिड पे बन ज, बन जाए तो मतलब सॉलिड बन रहा है तो ENTROPY डिक्रीज हो जाएगी। तो इस तरीके से क्वेश्चन आपको आते हैं। चलिए अब हम एक चीज़ और कथन आ जाती है, हालांकि ये आपके सिलेबस में नहीं है, entropy change in change of universe मतलब entropy change in reversible process, entropy change in irreversible process, spontaneous process, तो वो सब कुछ आपके नहीं है, लेकिन मैं फिर भी आपको करवा रही हूँ क्योंकि हो सकता है कि आपको क्वेश्चन आ जाए, स्टेटमेंट्स में ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं आपको। तो जितने भी स्पॉन्टेनियस प्रोसेस होते हैं हमें पता है कि वो इरिवर्सिबल प्रोसेस होते हैं, और इरिवर्सिबल प्रोसेस में ENTROPY क्या होती है, इंक्रीज। बेसिकली क्या होता है, ENTROPY होती है हमारी टोटल ENTROPY होती है delta S system plus delta S surrounding. ठीक है, तो ये जो ENTROPY होती है फॉर रिवर्सिबल प्रोसेस, तो टोटल ENTROPY जो होती है मतलब sum of entropy of system plus surrounding zero होता है, बट फॉर ये होता है जीरो रिवर्सिबल के लिए। But for irreversible process delta S system plus delta S surrounding जो होता है वो क्या होती है, इज ग्रेटर देन जीरो होती है। तो ENTROPY क्या होती है फॉर इरिवर्सिबल प्रोसेस, क्या होती है, ENTROPY जीरो से ज़्यादा होती है मतलब इंक्रीज होती है। तो हम कहते हैं कि सभी स्पॉन्टेनियस प्रोसेस इरिवर्सिबल प्रोसेस होते हैं, तो सभी स्पॉन्टेनियस प्रोसेस की ENTROPY जो होती है इंक्रीज होती है। वहीं से ये कथन आया है कि जो ENTROPY है यूनिवर्स की वो कंटिन्यूसली क्या हो रही है, इंक्रीजिंग मतलब बढ़ रही है। तो अगर हम फर्स्ट लॉ देखें, फर्स्ट लॉ में क्या होता है कि total energy of universe is constant, और सेकंड लॉ क्या होता है जबकि ENTROPY जो है यूनिवर्स की वो बढ़ रही है। तो यहाँ से फर्स्ट और सेकंड लॉ को <coughs> मिला के एक स्टेटमेंट दिया जाता है। तो ये आपको ये आ जाता है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है, कौन सा स्टेटमेंट गलत है। तो एनर्जी तो यूनिवर्स की कांस्टेंट है, that is first law of thermodynamics. Second law of thermodynamics, entropy जो है यूनिवर्स की वो क्या हो रही है, कंटिन्यूसली इंक्रीज हो रही है। तो ये चीज़ आप थोड़ा सा ध्यान में रखना। अब हमें एक टॉपिक है हाँ, RPSC FIRST GRADE के सिलेबस में कि entropy change, entropy is a function of volume and temperature, that is same, मतलब entropy change for an ideal gas with change in pressure, volume and temperature. मैं चाहती तो मैं डायरेक्ट आपको फॉर्मूले बता दे-, बता देती, क्योंकि आना तो अगर आपको कोई क्वेश्चन भी आएगा तो आना तो आपको फॉर्मूला ही है, या तो फॉर्मूला लिखना आएगा या फॉर्मूला पूछा जाएगा, कुछ भी मतलब इस तरीके का क्वेश्चन आएगा। तो, अ, मैं फॉर्मूला कर रही थी, बट मैंने ENTROPY पहले DETAIL WISE नहीं करवाया है, इसलिए मैं कंप्लीट आपको डेरिवेशन करवा रही हूँ। इसलिए Gibbs Helmholtz function another part में करवाऊंगी, नहीं तो मैं इस पार्ट में ही करवा देती गिब्स, गिब्स हेल्महोल्ट्ज फंक्शन। चलिए अब हम देख लेते हैं कि ENTROPY कैसे चेंज करती है जब pressure, volume and temperature change होता है। हमने पढ़ा कि <clears throat> कोई सिस्टम है जब वो इनिशियल स्टेट से फाइनल स्टेट में जाता है तो स्मॉल चेंज जो है ENTROPY में that is equal to del Q reversible by T, ठीक है। अब ये जो डेल क्यू, अ, हमें पता है फर्स्ट लॉ ऑफ THERMODYNAMICS के अकॉर्डिंग हमारी डी ई मतलब, अ, एनर्जी में चेंज क्या होती है, del Q plus del W. यहाँ से डेल क्यू क्या आ गया, D E minus D W. अगर वर्क ऑफ एक्सपेंशन लिखे तो डब्ल्यू को हम लिख सकते हैं minus P D V, W बराबर, या कह सकते हैं माइनस डब्ल्यू बराबर पी डी वी। इस माइनस डब्ल्यू की जगह पी डी वी पुट कर दिया अगर आपने यहाँ पे, तो डी ई इस माइनस डब्ल्यू की जगह अगर पी डी वी पुट कर दिया तो डी डेल क्यू बराबर क्या आ जाएगा, D E plus P D V. Del Q क्या आ गया, D E plus P D V. D S बराबर क्या होता है, del Q by T D, ठीक है। तो डेल क्यू की वैल्यू पुट कर दी D E plus P D V over T. अब यहाँ से टी इधर मल्टीप्लाई हो गया तो क्या आ गया, टी डी एस बराबर D E plus P D V. फिर हमें पता है कि for one mole of an ideal gas C V हमने पढ़ा था कल, heat capacity at constant volume क्या होती है, D E by D T. तो यहाँ से डी ई क्या आ गया, सी वी डी टी, तो डी ई की वैल्यू आप पुट कर सकते हैं सी वी डी टी। ऐसे ही for one mole of an ideal gas, ideal gas equation क्या होती है, पी वी बराबर आर टी। अगर वन मोल है मतलब पी वी बराबर एन आर टी, एन बराबर वन हो जाता है, तो यहाँ से पी क्या आ गया, R T by V. P की वैल्यू अगर आप यहाँ पर पुट कर देंगे तो क्या आ जाएगा, टी डी एस बराबर सी वी डी टी प्लस ये R T by V D V, वही हमने पुट कर दी। तो ये क्या आ गया, C V D T D S बराबर C V D T plus R T by D V, R T by V D V. अब यहाँ से जो है ये टी आप दूसरी साइड ले जाइए, दूसरी साइड जाके नीचे डिवाइड में आएगा तो डी एस बराबर C V D T by D. ऐसे ही ये जो टी इसके भी डिवाइड में आएगा R T by V T, T से टी कट जाएगा तो ये क्या बच जाएगा, R D V by B V, ठीक है। तो डी एस बराबर C V D T by T और यहाँ से टी से टी कट गया तो ये क्या बच गया, आर डी वी बाई वी। अगर वॉल्यूम हमारा चेंज हो रहा है वी वन से वी टू, टेम्परेचर चेंज हो रहा है टी वन से टी टू, तो ऐसे ही ENTROPY चेंज हो रही है एस वन से एस टू, तो टोटल हम चेंजेस करके ENTROPY निकालें तो हमारा चेंज इन ENTROPY आ जाएगा। इंटीग्रेट जब हम कर देते हैं कंप्लीट इक्वेशन को।
तो डेल्टा एस बराबर क्या आ गया, ये सी वी कांस्टेंट है, ये बाहर चला गया, C V log natural D T by T का कांस्टेंट होता है लॉग नेचुरल टी, और यहाँ पे T two by T one है तो log natural T two by T one. ऐसे ही R log natural V two by V one, D V by V का कांस्टेंट, डी वी बाई वी का इंटीग्रेशन होता है लॉग नेचुरल वी, और वी वन से वी टू चेंज हो रही है, लिमिट्स होती है, तो उसको हम लिखते हैं लॉग नेचुरल वी टू बट्टे वी वन। तो अब यहाँ से ही very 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 important formula आ गया कि change in entropy with respect to temperature and volume क्या हो जाती है, डेल्टा एस बराबर C V log natural T two बट्टे T one plus R log natural V two बट्टे वी वन। अब आप ये इस तरीके से भी याद रख सकते हैं, वी टी टू बट्टे टी वन है, वी टू बट्टे वी वन है, और ये V two by V one है, इसलिए यहाँ पे heat capacity and constant volume है, मतलब डेल्टा एस बराबर क्या है, C V log natural T two by T one plus R log natural V two by V one. अगर हम one mole of ideal gas लेते हैं, अब हम देखेंगे कि आइडियल जो ENTROPY चेंज है, ये तो ENTROPY चेंज किस टर्म में आ गई, ENTROPY चेंज मतलब ENTROPY क्या है, फंक्शन है टेम्परेचर और वॉल्यूम का है, तो ENTROPY चेंज कब आ गई, with respect to temperature and volume. अगर हमें निकालना हो entropy change with respect to temperature and pressure, तो हम कैसे निकालते हैं, हमें पता है one mole of ideal gas के लिए पी वन वी वन बराबर आर टी वन हो जाएगा for initial state, final state के लिए क्या हो जाएगा, पी टू वी टू बराबर R T two, P two V two में बटे में पी वन वी वन कर दो, तो पी टू वी टू बटे में पी वन वी वन बराबर क्या आ जाएगा, आर टी टू बटे में आर टी वन, आर से आर कट गया तो पी टू वी टू बट्टे में वी वन क्या चला जाएगा, ये पी वन पी टू दूसरी तरफ चल जाएगा, वी टू बट्टे वी वन में क्या चला जाएगा, तो यहाँ से क्या आ जाएगा, पी वन बट्टे में पी टू आ जाएगा, वी टू बट्टे वी वन, तो वी टू बट्टे वी वन में क्या बराबर क्या आ जाएगा, टी टू बट्टे टी वन बराबर इंटू पी वन बट्टे पी टू। तो ये आ गया वी टू बट्टे वी टू बट्टे वी वन, आर से तो आर कट गया, टी टू बट्टे में टी वन, और ये जो है पी वन दूसरी साइड जाके ऊपर चला गया, पी वन बटे में पी टू, तो ये आ गया वी टू बट्टे वी वन बराबर टी टू बट्टे टी वन पी वन। हमने ऊपर फॉर्मूला निकाला डेल्टा एस बराबर C V log natural T two बट्टे में T one plus R log natural V two बट्टे में वी वन। अब यहाँ से ये वी टू बट्टे वी वन की वैल्यू पुट कर दो, टी टू बट्टे टी वन, पी वन बट्टे पी टू, ये हमने वी टू बट्टे वी वन की वैल्यू पुट कर दी। <clears throat> अब आपको पता है C P minus C V हमने निकालना था, कल करे थी हमने, C P minus C V बराबर क्या आता है आर, तो सी पी माइनस आर बराबर क्या हो गया सी वी, तो सी वी क्या आ गया C P minus R, C V की वैल्यू यहाँ पुट कर दो, तो डेल्टा एस बराबर क्या आ गया C P minus R log natural T two बट्टे T one plus R log natural T two बट्टे टी वन पी वन बट्टे पी टू, मल्टीप्लाई कर दो अंदर सब कुछ, तो C P log natural T two बट्टे टी वन, ऐसे ही ये आर मल्टीप्लाई हुआ जब minus R log natural T two बट्टे टी वन, ऐसे ही R log log M into log natural है ये तो लॉग एम इंटू एन क्या होता है log M plus log N, तो R log natural T two बट्टे T one plus R log natural P one बट्टे में पी टू। अब ये देखिए minus R log natural T two बट्टे T one plus R log natural T two बट्टे टी वन, ये तो माइनस प्लस कट गया, बच क्या गया डेल्टा एस बराबर C P log natural T two बट्टे T one plus R log natural P one बट्टे P two. Very very important formula. तो आपने यहाँ से देख लिया कि ENTROPY क्या है, चेंज है with respect to entropy change with respect to, मतलब ENTROPY जो है वो फंक्शन होती है टेम्परेचर का और प्रेशर का, with respect to temperature and pressure.
<clears throat> तो आपने दो फॉर्मूले निकाले ENTROPY चेंज के कि ENTROPy change C V log natural T two बट्टे T one plus R log natural V two बट्टे में वी वन और C P log natural T two बट्टे T one plus R log natural P one बट्टे पी टू। याद करने का तरीका, अगर यहाँ पे प्रेशर है, ठीक है, तो ये सी पी है, ये तो कॉमन रहेगा लॉग नेचुरल टी टू बट्टे टी वन। प्रेशर के टर्म्स में लिख रहे हैं तो C P log natural T two बट्टे T one plus R log natural P one बट्टे में पी टू। पी वन बटे में पी टू क्या होता है, क्योंकि हम जो आइसोथर्मल एक्सपेंशन वगैरह करते हैं तो उसमें हम पढ़ते हैं ना R log natural T V two बटे में वी वन, तो हमें पता है बॉयल्स लॉ जो होता है प्रेशर जो है वॉल्यूम का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है P by one by V. तो अगर हम ये ये वाला फॉर्मूला ध्यान में रखते हैं कि C V log natural T two बटे टी वन मतलब वॉल्यूम है तो सी वी है, तो C V log natural T two बटे T one plus R log natural V two बटे में वी वन है, और बॉयल्स लॉ का उल्टा हो जाता है, बॉयल्स लॉ में प्रेशर जो होता है उल्टा होता है, तो इसलिए वी टू बटे वी वन की जगह क्या आ जाता है पी वन बटे पी टू आता है, और जब प्रेशर आएगा तो यहाँ पे सी वी की जगह क्या आ जाता है सी पी होता है। तो इस तरीके से ये याद करने के तरीके हैं कि हम भूल ना जाएं, क्योंकि इतना सारा वास्ट सिलेबस हम CHEMISTRY पढ़ लेते हैं तो कुछ चीज़ें तो हमें देखिए याद रखनी पड़ती ही है, क्योंकि सारी हम वहाँ डेरिवेशन करके नहीं देख सकते। तो ये आपके डेल्टा एस आ गया as a function of temperature and pressure, ये है delta S as a function of temperature and volume. अब आपको क्या होता है कि कुछ प्रोसेस के लिए आपको जो आते हैं फॉर्मूलेज पूछे जाते हैं वो ऐसे है कि अगर आपको ENTROPY चेंज निकालनी है in isothermal process, isothermal process मतलब कि टेम्परेचर क्या है कांस्टेंट है, टेम्परेचर कांस्टेंट मतलब टी वन क्या है टी टू के बराबर है, तो डेल्टा एस टी वन और टी टू बराबर हो गया, तो ये जो है ये ये टी वन टी टू बराबर हो गया, तो ये तो लॉग वन क्या होता है जीरो हो जाता है, तो ये टर्म जीरो होगी, तो क्या बच गया R log natural P one बटे पी टू, या फिर ये ऐसे भी सेम ये भी टर्म जीरो हो गई, मतलब लॉग वन हो गया, लॉग वन की वैल्यू लॉग नेचुरल वन की वैल्यू क्या होती है जीरो, तो ये क्या बच गया R log natural V two बटे वी वन। तो डेल्टा एस बराबर क्या होता है आइसोथर्मल प्रोसेस के लिए R log natural V two बटे वी वन या R log natural P one बटे पी टू। इसको हम two point three zero three term में भी लिख सकते हैं, मतलब लॉग टेन में लिखना हो तो two point three zero three R log V two बटे वी वन बराबर, या फिर अगर प्रेशर के संबंध में लिखें तो two point three zero three R log P one बटे में पी टू, ये फॉर्मूला आएगा ENTROPY का। ENTROPY का ये फॉर्मूला हम इस तरीके से भी निकाल सकते हैं। आपको पता है कि आइसोथर्मल एक्सपेंशन के लिए वर्क डन जो होता है मैक्सिमम वर्क डन वो हीट अब्जॉर्ब के बराबर होता है, एंड आइसोथर्मल एक्सपेंशन के लिए वर्क डन आता है टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री, अगर एन मोल हो गैस के लिए N R T log V two बटे में वी वन. तो आपको पता है डेल्टा एस बराबर क्या होता है Q by T, Q by T कर देंगे तो टी से टी कट गया तो two point three zero three N R ये है, तो एक मोल गैस के लिए लिख रहे हैं, अगर एन मोल गैस के लिए हो जाए तो two point three zero three N R log V two बट्टे वी वन या two point three zero three आर log P one बटे में पी टू। ये तो हो गया आइसोथर्मल प्रोसेस के लिए। आइसोबारिक प्रोसेस, आइसोबारिक मतलब मैंने कल बताया था, बार मतलब एटमॉस्फेयर मतलब प्रेशर सेम है, तो जब प्रेशर कांस्टेंट रहे पी वन बराबर पी टू है तो अभी ऊपर फॉर्मूला किया डेल्टा एस बराबर C P log natural T two बटे में T one plus R log natural P one बटे में पी टू। तो अगर प्रेशर सेम है तो ये वाली टर्म जीरो हो गई, तो डेल्टा एस किसके बराबर हो गया, C P log natural T two बटे टी वन में। अगर लॉग टेन में पूछा जाए और एन मोल गैस के लिए पूछा जाए तो क्या आ जाएगा, two point three zero three log C P two point three zero three log T two बटे में लॉग टी टू बटे में टी वन। ठीक है, ऐसे ही अब अगर अब आपसे पूछा जाए कि फॉर आइसोकोरिक प्रोसेस, आइसोकोरिक मतलब वॉल्यूम का क्या कांस्टेंट, तो वॉल्यूम के टर्म्स में हमने फॉर्मूला क्या पढ़ा, two C V log natural T two बटे में T one plus R log natural V two बटे में वी वन। तो अब यहाँ से वॉल्यूम अगर कांस्टेंट है तो ये वाली टर्म जीरो होगी, तो क्या आ जाएगा, डेल्टा एस बराबर C V log natural T two बटे टी वन में। अगर two point three zero three log ten में लिखना है तो आगे two point three zero three से मल्टीप्लाई कर दीजिए, डेल्टा एस बराबर two point three zero three log C V आगे लिख दिया टी टू बटे में टी वन। अब आगे एडियाबैटिक प्रोसेस के लिए, एडियाबैटिक प्रोसेस क्या होती है, when no heat is absorbed और लॉस। ठीक है, तो मतलब उसके लिए क्या होती है, क्यू रिवर्सिबल बराबर आपका जीरो होता है, डेल्टा एस बराबर आपका होता है क्यू रिवर्सिबल बाई टी। अगर क्यू ही जीरो है एडियाबैटिक प्रोसेस के लिए तो एन डेल्टा एस आपका क्या हो जाता है, जीरो। तो ये बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये कई बार पूछा जाता है for an adiabatic process entropy change अगर दे दिया जाता है भी कोई सॉलिड है वो गैस में चेंज हो रहा है एडियाबैटिकली आइसोथर्मली, तो उसके लिए क्या होगा ENTROPY चेंज। तो एडियाबैटिक जहाँ भी देखा जाए वहाँ पे ENTROPY जो है वो आपकी जीरो होती है। तो ये था entropy as a function of temperature and volume, as a function of temperature and pressure. और डिफरेंट डिफरेंट हमने प्रोसेस के लिए चार ही प्रोसेस पढ़ते हैं। आइसोथर्मल के लिए क्या फॉर्मूला होता है, आइसोबारिक के लिए क्या होता है, आइसोकोरिक के लिए क्या होता है, एडियाबैटिक के लिए हमने निकाल दिया। ENTROPY क्या होती है, क्यू रिवर्सिबल बाई टी होती है। यूनिवर्स की ENTROPY क्या होती है, इंक्रीज होती है। रिवर्सिबल प्रोसेस के लिए टोटल नेट ENTROPY जीरो होती है, इरिवर्सिबल प्रोसेस के लिए ENTROPY बढ़ती है। एनर्जी जो होती है यूनिवर्स की दैट इज़ कांस्टेंट होती है। अब आपको क्वेश्चन किस तरीके से आते हैं, आपको या तो ENTROPY निकालना आता है तो आपको क्यू बाई टी करना है, कोई भी अगर ENTROPY निकालना है, या आपसे पूछा जाता है इनमें से किसकी ENTROPY हाई है, तो आपको सिर्फ इतना देखना है कि अगर सॉलिड से लिक्विड जा रहा है तो ENTROPY बढ़ेगी, लिक्विड से गैस जा रहा है तो ENTROPY बढ़ेगी, अगर गैस से सॉलिड आ रहा है तो ENTROPY घटेगी। तो आपको ये चीज़ देखना है कि इसमें क्या बदल रहा है। अगर गैसेस मोल बढ़ रहे हैं रिएक्टेंट टू प्रोडक्ट साइड जाने पे तो ENTROPY बढ़ेगी। तो इस तरीके से आ, आपको देखना है कि किसकी ENTROPY बढ़ रही है घट रही है। एक क्वेश्चन आता है मैग्नेटाइज्ड आयरन पीस और non magnetised piece of iron किसकी ENTROPY ज़्यादा होती है, तो non magnetised piece of iron की ENTROPY ज़्यादा होती है और मैग्नेटाइज्ड आयरन पीस की ENTROPY कम होती है। तो ये इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं। आई होप ये वीडियो प्रैक्टिस जो है, मैं मेरी प्रैक्टिस सेट जब डालूंगी तो मतलब आप उसमें क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लेना। ये अभी हम REVISE कर रहे थे, तो इसलिए था आज की मेरी वीडियो के बारे में ENTROPY से रिलेटेड सब कुछ। जो भी क्वेश्चन आएगा RPSC FIRST GRADE में इससे बाहर नहीं आएगा। हालांकि ENTROPY के दो तीन टॉपिक और है, जैसे रेजिडुअल ENTROPY, मिक्सिंग, मतलब मिक्सिंग ऑफ गैसेस जब हम कर देते हैं तो ENTROPY चेंज, ठीक है, delta S mixing basically and Clausius inequality, but वो आपके RPSC FIRST GRADE के सिलेबस में नहीं है कोई भी टॉपिक, ना ही कभी क्वेश्चन आया हुआ है, तो इसलिए वो वो वाले टॉपिक्स नहीं करवाई क्योंकि वो सिलेबस में नहीं है, तो और ना ही उनमें से क्वेश्चन आएगा। तो अगर कोई क्वेश्चन आएगा ENTROPY में से तो वो इसी में से ही आएगा आपको, और क्वेश्चन आएंगे दो क्वेश्चन हंड्रेड वन परसेंट आएंगे। चलिए मिलती हूँ मैं नेक्स्ट पार्ट में विद गिब्स हेल्महोल्ट्ज फंक्शन के साथ। आई होप आप मे, मेरी ये वीडियो आपको पसंद आए। अगर मेरा ये एफर्ट आपको अच्छा लग रहा है, मेरी वीडियो आपको अच्छी लग रही है, तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर ज़रूर करिएगा एंड कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। चलिए मिलती हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। यूँ ही पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। RPSC FIRST GRADE के कैंडिडेट अपनी कमर कस लीजिए, पेपर वन की भी तैयारी साथ साथ में करते रहिए। जय हिंद जय भारत।